त्रेता युग से लेकर महाभारत हो या फिर कलयुग, महादेव की पूजा हर युग में की गई है। महादेव के कई ऐसे मंदिर और शिवलिंग आज भी स्थापित है जिनका कई युगों से संबंध बताया जाता है। ऐसा ही एक मंदिर उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के पास स्थित है। इसे भदेश्वर नाथ मंदिर कहते हैं। शिव पुराण में भी इसका उल्लेख किया गया है। कथाओं के अनुसार त्रेता युग में जन्मे भगवान श्री राम और रावण ने मंदिर में शिवलिंग की पूजा की थी। वहीं द्वापर युग में पांडवों ने निर्वासन के दौरान भदेश्वर नाथ शिवलिंग का अभिषेक किया था। श्री राम के गुरु महर्षि वशिष्ठ यहाँ महादेव की पूजा करने आते थे। यही वजह है कि यहाँ शिवरात्रि पर भक्तों की भारी भीड़ लगती है। मंदिर में पहुंचते ही महादेव अपने भक्तों की मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। बताया जाता है कि यहाँ महादेव के मंदिर या शिवलिंग की स्थापना नहीं की गई थी, यह स्वयं प्रकट हुआ था। वहीं कुछ लोगों का दावा है कि शिवलिंग की स्थापना लंकेश्वर रावण ने की थी। यह शिव को प्रश्न कर कैलाश से शिवलिंग लेकर लंका जा रहे थे। इसी दौरान रावण कुछ देर विश्राम करने के लिए यहाँ पर रुके थे। उन्होंने यहाँ पर शिवलिंग रखा और विश्राम की मुद्रा में चले गए, लेकिन शिवलिंग यहाँ रखते ही स्थापित हो गया। इसके बाद रावण ने शिवलिंग की यहीं पर पूजा अर्चना की थी। दावा किया जाता है कि बाबा भदेश्वर नाथ मंदिर में विराजमान शिवलिंग को कोई भी दोनों हाथों से नहीं पकड़ सकता है। इसकी वजह शिवलिंग का बड़ा आकार होना है। कोई शिवलिंग को दोनों हाथों से पकड़ने का प्रयास भी करता है तो वह विफल हो जाता है। इसकी वजह शिवलिंग का आकार और बड़ा हो जाता है। इसे दोनों हाथों से पकड़ना किसी भी तरह से संभव नहीं है। यूपी के बस्ती जिले में स्थित भदेश्वर नाथ मंदिर के शिवलिंग की कई सारी कथाएं बताई जाती है। यहाँ के स्थानीय लोग अलग-अलग कथा और तर्क देते हैं। कुछ लोगों का दावा है कि ब्रिटिश काल में अंग्रेजों ने भदेश्वर नाथ में मौजूद शिवलिंग को कटाने का प्रयास किया था। वह यहाँ कब्जा करना चाहते थे, लेकिन अचानक प्राकृतिक आपदाओं के चलते उन्होंने घुटने टेक दिए। अंग्रेजों को इस जगह को छोड़कर जाना पड़ा था। वहीं एक और कथा भी कही जाती है जिसके अनुसार किसी व्यक्ति ने मंदिर में मौजूद शिवलिंग को चोरी करने का प्रयास किया था। जब उसने शिवलिंग को उखाड़ना चाहा तो वह विफल हो गया। उसे खूब खुदाई करने के बाद भी शिवलिंग का कोई छोर नहीं मिला। चोर यह देखकर घबरा गया। उसने भागने का प्रयास किया तो वह कार समेत यहाँ पत्थर बन गया।
बताया जाता है कि इस मंदिर में महादेव के सामने सिर टेकते ही भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। यहाँ महाशिवरात्रि पर भारी भरकम भीड़ इकट्ठा होती है। भक्त दूर दूर से शिवलिंग के दर्शन कर माथा टेकने आते हैं। श्रावण मास में भी शिवलिंग पर भगवान महादेव की प्रिय भांग, धतूरा, दूध समेत प्रिय वस्तुओं का अर्पित किया जाता है। काफी संख्या में लोग यहाँ पहुँचते भी हैं। महादेव के भक्त अयोध्या की सरयू नदी से जल लाकर शिवलिंग पर अर्पित करते हैं। मान्यता है कि इससे सच्चे मन से मांगी गई सभी इच्छाएं भगवान पूर्ण कर देते हैं।